फरह खान आई और निम्रित के लिए क्या आफत लेकर आई क्यों फरह का आना पड़ा निम्रित पर भाड़ी आखिरकार ऐसा क्या कर दिया फरह ने आते साथ कि निम्रित के निकले हैं आसू लेकिन निम्रित का ये दुख बाकी लोगों के लिए क्या खुशियां लेकर आया है आखिरकार नमरित को लेकर फराखार ने ऐसा क्या किया कि घर के सभी लोग दंग रहे गए जहां नमरित के निकले आसू बाकी लोग खुशी से ना जुठे क्या है पूरी खबर हम आपको बताएंगे टीवी धमा का पर लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजे टिकेट टू फिनाले और कैप्टेंसी की दावेदार नमरित को और आलू वालिया बनी है हाला कि घरवालों को इस बात का मौका दिया गया था कि वो 10 रिंग निकाल कर यानि की निमरित की कैप्टेंसी में हुए 10 नियमों के उलंगन बता कर कैप्टेंसी और टिकेट टू फिनाले उससे छीन सकते हैं और इसकी दावेदारी अपने नाम कर सकते हैं लेकिर इस बारे में कोई भी सफल नहीं हो पाया। ये पूरा टास्क सिरफ एक दूसरे पर परसनल इलजाम लगाने का टास्क बन कर रहे गया। ऐसे में अब फरा खान ने आकर नमरित के हास से उसकी कैप्टेंसी छीन ली है। टिकेट टू फिनाले क्या अब नमरित के पास नहीं है। क्या आ रही है वीकेंड का वाल के सेट से खबर हम आपको बताएंगे। फरा खान पहुची और उन्होंने कहा कि नमरित तुम घर की पहली कैप्टेंड बनी थी। टिकेट टू फिनाले भी इस घर के अंदर आया तो सबसे पहला मौका तुमें ही दिया गया। एक नहीं, दो नहीं, तीसरी बार अब तुम टिकेट टू फिनाले की दाविदार बनी हो। ऐसे में तुम कैप्टें बनने के क्या वागई में लायक हो। जहां घर का सदसे हिंदी में बात करता नजर आता है, वहीं तुम बिग बॉस के टोकने के बाउजूर लगातार इंग्लिश में बात करती रहती हो, जो घर का सबसे बड़ा नियम उलंगन है। और ऐसे में कैप्टेंसी की दावेदारी भला उसके हाथ में कैसे हो सकती है, जो इतना अंग्रेजी में बात करें। एक बात तो तैह है कि बिग बॉस ने भी इस कारण को बताते हुए निम्रित की एक रिंग निकाल ली थी। लेकिन अब फरा को स्पेशल पावर मिली है इस बात को लेकर कि क्या वो चाहती है कि निम्रित का टिकेट टू फिनाले बना रहे और अब फरा खान ने निम्रित की कैप्टेंसी छीन ली है। उन्होंने कहा है कि घर में बार-बार कुकडु कू बचता है और प्रियंका और टीना का ये तर्क उस दिन बिल्कुल गलत नहीं था। लेकिन मंडली तुमारे खिलाफ को सुनना ही नहीं चाह रही थी। अगर उस दिन टास्क अच्छे से हुआ होता और मंडली ने फेयर खेला होता तो आज तुम कैप्टन नहीं होती। टिकेट टु फिनाले तुमारे पास नहीं होता। तो उन्होंने अपनी स्पेशल पावर का इस्तमाल करके निम्रित की कैप्टन सी और टिकेट टु फिनाले छीन लिया है। तो खबर यहीं आ रही है। हाला कि अब घर का नया कैप्टन कौन होगा इसके लिए करना होगा इंतजार। लेकिन आप क्या कहेंगे कमेंट करके जरूर बताएंगे।